हेलो दोस्तों, कैसे हो? तो दोस्तों आज के इस नए वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों इस वीडियो में लोग बात करने वाले टी ट्वेंटी आई सीरीज के लास्ट मतलब थर्ड मैच के बारे में, जो कि होने वाला है इंग्लैंड और श्रीलंका इन दोनों Teams के बीच में। दोस्तों ये मैच आज शाम को सात बजे स्टार्ट होगा। वेन्यू होने वाला है the Rose Bowl Southampton. Southampton तो आपको बहुत अच्छे से याद ही होगा, रिसेंटली हम लोग वहाँ पे वो डब्ल्यू टी सी हारे हैं और उसी ग्राउंड पे ये मैच होने वाला है। दोनों Teams के बीच में ऑलरेडी दो मैचेस हो चुके हैं, जहाँ पे इंग्लैंड ने दोनों मैचेस जीते हैं और सीरीज अपने नाम कर चुके हैं। तो यहाँ पे आपको इंग्लैंड के टीम में चेंजेस देखने को मिल सकते हैं, उस पर हम लोग फोकस करेंगे। श्रीलंकन टीम में भी चेंजेस आपको देखने को मिलने वाले हैं। दो में से दो मैच हमारे लिए बहुत अच्छे रहे, फर्स्ट मैच अच्छा रहा, सेकंड मैच अच्छा रहा। कोशिश करेंगे कि थर्ड मैच भी हमारे लिए बहुत अच्छा जाए। आगे बढ़ने से पहले सिंपली करोगे क्या, सबसे पहले Telegram Channel से ज्वाइन हो जाओ, because final updates वही मिलेंगे। West West Indies versus South Africa का टी ट्वेंटी मैच है आज के ही दिन में, तो उसके अपडेट्स भी आपको Telegram Channel पे ही मिलेंगे। तो Telegram Channel से ज़रूर ज्वाइन हो जाना, लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में मिल जाएगी। दोस्तों पिच रिपोर्ट की बात कर लेते हैं। देखो स्टार्टिंग के दो मैचेस हुए कार्डिफ में, अब ये न्यू वेन्यू पे मैच है। पिच मेरे हिसाब से फ्रेश और न्यूट्रल होनी चाहिए। देखो यहाँ पे तीन इंटरनेशनल मैचेस हुए थे 2019 में, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे कोई भी मैच हुआ नहीं है। फर्स्ट इनिंग स्कोर की बात करें तो 155 रहा था एवरेज और सेकंड इनिंग्स रहा था 154 का। हाईएस्ट स्कोर देखोगे 162 का रहा था, तो बहुत ज़्यादा रन नहीं बने थे। तीन मैचेस में से दो मैचेस में चेस हुआ था और अगर देखोगे तो एक मैच में चेस नहीं हो पाया था। बात करें दोस्तों पेसर्स को उस तीन मैच में 16 विकेट थी और स्पिनर्स को भी 15 विकेट्स थी, तो स्पिनर्स ने भी अच्छा किया था, पेसर्स ने भी ठीक किया था और बैट्समैन भी ठीक ठाक लगे थे। इस वजह से बोला मैं न्यूट्रल विकेट आपको देखने को मिल सकती है। दोस्तों जो इस सीरीज के दोनों मैचेस हुए, दोनों मैचेस के स्टैट्स देख सकते हो। श्रीलंका फर्स्ट मैच में 129 रन, श्रीलंका सेकंड मैच में 111 रन। फर्स्ट मैच में इंग्लैंड ने आसानी से चेस कर लिया था, बस सेकंड मैच में इंग्लैंड के टॉप फोर बहुत जल्दी आउट हो गए थे। फिर लियाम लिविंगस्टन और सैम बिलिंग्स ने रन बनाए थे, तो ये थोड़ा देख के चलोगे। बात करते हैं इंग्लैंड की, तो दोस्तों जॉस बटलर अभी थर्ड मैच ही थर्ड मैच से रूल्ड आउट हो चुके हैं, प्लस जो तीन मैचेस की वनडे सीरीज है श्रीलंका के सामने वो उस सीरीज से भी रूल्ड आउट हो चुके हैं because of calf injury first match के बाद, ठीक है। तो इसी वजह से सेकंड मैच नहीं खेले थे, ठीक है। इसी वजह से जॉनी बेयरस्टो ने ओपन किया था। देखो अभी ऑलरेडी सीरीज इंग्लैंड जीत चुकी है, तो आपको जो बेंच पे प्लेयर्स है लाइक टॉम करन या फिर मोइन अली या फिर लियाम डॉसन, ये आपको खेलते हुए दिख सकते हैं। डेविड विली पिछले मैच में खेले थे, बट मुझे लगता है क्रिस वोक्स को फिर से चांस मिल सकता है, क्रिस वोक्स आपको फिर से खेलते हुए दिख सकते हैं इस मैच में डेविड विली की जगह पे। अब देखते हैं टीम क्या चेंजेस करती है, बिकॉज ये चार प्लेयर्स में से या चार पांच प्लेयर्स में से आपको कोई ना कोई खेलता हुआ दिखेगा।
जॉस बटलर की बात करें, एक 68 की पारी जरूर खेली थी इन्होंने 55 बॉल्स में, बट फर्स्ट मैच में खेली थी, सेकंड मैच में खेले नहीं थे और इस मैच में खेलेंगे नहीं। जेसन रॉय फर्स्ट मैच में 36 रन, सेकंड मैच में 17 रन की उन्होंने पारी खेली थी, इनका फॉर्म ठीक लग रहा है। मलान का फॉर्म कंसर्न है बिकॉज टी ट्वेंटी ब्लास्ट के चारों मैचेस में फ्लॉप रहे थे, यहाँ पे दोनों मैचेस में फ्लॉप रहे। आप लोग बिल्कुल ड्रॉप कर सकते हो, बट ग्रैंड लीग में इनको कैप्टन जरूर करोगे बिकॉज इनका सिलेक्शन अभी कम हो चुका है, बट हो सकता है कि आपको यहाँ पे रन बनाते हुए दिखे। जॉनी बेयरस्टो की बात करें, फर्स्ट मैच में तेरह बनाए थे, बारह गेंदों में नोट आउट, नंबर चार पे। पिछले मैच में ओपन किया था, जीरो राउंड पे आउट हो गए थे। जो बिनुरा फर्नांडो जिन्होंने डेब्यू किया था उन्होंने इनको बोल्ड किया था जॉनी बेयरस्टो को, तो थोड़ा सा देख के चलोगे। मॉर्गन की बात करें, इन्होंने सिर्फ ग्यारह बनाए थे नाइन गेंदों में। सैम बिलिंग्स ने ट्वेंटी फोर बनाए थे ट्वेंटी नाइन गेंदों में, लियाम लिविंगस्टन ट्वेंटी नाइन ट्वेंटी सिक्स गेंदों में, और फिर सैम करन ने बनाए थे सोलह रन आठ गेंदों में। बात करते बॉलिंग की, तो सैम करन को दो मैचेस में तीन विकेट्स मिली है, बट देख सकते हो हर मैच में तीन और दो ओवर बॉलिंग करी, मतलब पूरे चार ओवर कंप्लीट नहीं किए हैं। क्रिस वोक्स ने फर्स्ट मैच में तीन ओवर में फोर्टीन रन दिए थे, सेकंड मैच में बॉलिंग नहीं मिली थी, या फिर सॉरी सॉरी सेकंड मैच खेले नहीं थे, थर्ड मैच में इनको खिला सकते हैं। डेविड विली सेकंड मैच में खेले थे, जहाँ पे इन्होंने चार ओवर में सत्रह रन देके कोई विकेट नहीं निकाला नहीं निकाला था। दोनों ऑलमोस्ट सेम प्लेयर्स है, बस इतना है कि एंगल अलग है। David Willey left arm fast medium है, Chris Woakes right arm fast medium है, तो दोनों में से कोई एक ही खेलेगा। मार्क वुड की बात करें, इनको दो मैचेस में तीन विकेट से पूरे चार ओवर इन्होंने कंप्लीट किए हैं। सेम विद जॉर्डन, दो मैच में दो wickets with full four overs. Adil Rashid दो मैच में चार विकेट्स प्लस इन्होंने दस ओवर के बाद ही बॉलिंग करी है, तो इंपॉर्टेंट रहेंगे। और लियाम लिविंगस्टन की बात करें, इनको दो मैच में एक विकेट मिला, इन्होंने दो दो ओवर पार्ट टाइम बॉलिंग अब तक करी है। दोस्तों श्रीलंका की बात करें तो कुछ इस तरीके से इनकी प्लेइंग इलेवन रही थी पिछले मैच में, ये लोग भी चेंजेस कर सकते हैं, देख के चलते कुछ किस हिसाब से और कौन से चेंजेस होते, बाकी यही प्लेइंग इलेवन मान के चलेंगे। अब बात करते हैं दोस्तों स्टैट्स की। अविष्का फर्नांडो दोनों मैचेस में फ्लॉप रहे, सेम विद धनुष्का गुणातिलका, ये भी दोनों मैचेस में फ्लॉप रहे। कुशल परेरा ने स्टार्ट जरूर दिया, thirty run twenty one run, but बड़ा स्कोर नहीं आया है, कंफर्टेबल नहीं लगे हैं। कुशल मेंडिस ने फर्स्ट मैच में नाइन रन बनाए थे, सेकंड मैच में थर्टी नाइन बनाए थे, थर्टी नाइन गेंदों में ठीक लगे, बट स्टिल थोड़ा सा स्ट्रगल कर रहे थे। निरोशन डिकवेला ने तीन बनाए थे तीन गेंदों में। दसुन शनका फर्स्ट मैच में फिफ्टी लगाए थे, सेकंड मैच में आठ ही रन बना पाए थे। वनिंदु हसरंगा दोनों मैचेस में फ्लॉप रहे, ये थोड़ा सा कंसर्न है, बाकी बॉलिंग से पॉइंट दे सकते हैं। इसुरु उदाना नाइनटीन रन की पारी खेली थी पिछले मैच में फोर्टीन गेंदों में। बॉलिंग की बात करें तो देख सकते हो गाइस दोस्तों दुष्मंता चमीरा ने दो मैचेस में दो विकेट्स निकाली, ठीक बॉलिंग करी है। नुवान प्रदीप फर्स्ट मैच खेलते सेकंड मैच में ड्रॉप किया था। अकिला धनंजय फर्स्ट मैच में चार ओवर में चालीस थे, सेकंड मैच में भी वन पॉइंट वन ओवर में तेरह रन दिए थे। वनिंदु हसरंगा दोनों मैचेस में रन कम दिए और विकेट्स निकाली इन्होंने दो, फर्स्ट मैच में जीरो विकेट थी और सेकंड मैच में इनको दो विकेट्स मिली। इसुरु उदाना को दो मैच में अब तक दो विकेट्स मिली, अच्छी बॉलिंग करी। बिनुरा फर्नांडो ने पिछले मैच में तीन ओवर में सत्रह रन देके एक विकेट निकाली थी, वो भी जॉनी बेयरस्टो को उनको बोल्ड किया था।
दोस्तों अब हम लोग बनाएंगे स्मॉल लीग की टीम, बट दिक्कत है देखो दो मैचेस हम लोगों ने इजीली विन किए हैं, ठीक है। इस मैच में थोड़ा देख के चलोगे, थर्ड मैच है, पब्लिक को मोस्टली पता है क्या करना है क्या नहीं करना है, तो मोस्ट मैक्सिमम पब्लिक वही करके आएगी। तो आपको सेम टीम देखने को मोस्टली मिल सकती है, तो थोड़ा सा ट्राई करोगे कि इन्वेस्टमेंट कम करोगे हेड टू हेड वो थ्री मेंबर में, और मेनली हायर मेंबर पे फोकस करोगे। विकेट कीपर सेक्शन की अगर बात करें तो आपको तीन प्लेयर्स खेलते हुए दिख सकते हैं, जॉनी बेयरस्टो, कुशल परेरा और निरोशन डिकवेला। जॉनी बेयरस्टो को हम लोग हंड्रेड परसेंट हमारी टीम में रखेंगे और लेके चलेंगे। अब चलते बैटिंग सेक्शन में, जेसन रॉय, धनुष्का गुणतिलका दोनों को हम लोग रख लेते हैं। फिर बात आती है थर्ड बैट्समैन की, किससे लिया जाए। लियाम लिविंगस्टन ने दोनों मैचेस में पॉइंट्स दिए हैं, कुशल मेंडिस ने पिछले मैच में पॉइंट दिए थे, डेविड मलान दोनों मैचेस में फ्लॉप रहे। मॉर्गन नंबर चार पे आके रन आपको बनाते हुए दिख सकते हैं, बट इनका थोड़ा सा फॉर्म का कंसर्न है। अविष्का फर्नांडो ने ओपन किया, बट दोनों मैचेस में ये भी फ्लॉप रहे, बढ़िया प्लेयर है, ग्रैंड लीग में रोटेट करोगे। सैम बिलिंग्स ने पिछले मैच में अच्छी पारी खेली थी, ट्वेंटी फोर रन की, तो इनको ग्रैंड लीग में रोटेट करोगे। बाकी I don't think कोई खेलेगा। ओशडा फर्नांडो अगर खेलता हुआ दिखे तो इनको ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करोगे, ठीक है। थर्ड बैट्समैन हम लोग बाद में डिसाइड करेंगे, अभी चलेंगे ऑलराउंडर सेक्शन में। सैम करन, वनिंदु हसरंगा हम लोग दोनों को पिक कर लेंगे। दसुन शनका फर्स्ट मैच में फिफ्टी रन की पारी थी, सेकंड मैच में कुछ ज़्यादा नहीं कर पाए थे, बट स्टिल इनको आप लोग ट्राई कर सकते हो, बड़े शॉट लगा लेते हैं। डिसिल्वा मेरे हिसाब से नहीं खेलेंगे, मोइन अली और लाइम डाउसन इनमें से जो भी खेलेगा उसको जरूर ट्राई करना, बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर आपके लिए साबित हो सकता है, स्पेशली साउथहैम्पटन के बीच में। बाकी रमेश मेंडिस, लक्षण और जयरत्ने शायद नहीं खेलेंगे। Bowling section Adil Rashid, Mark Wood, Chris Jordan, तो तीनों इंग्लैंड के मेन बॉलर्स ही, तीनों को हम लोग हमारी टीम में रखने वाले हैं। अब डेविड विली और क्रिस वोक्स दोनों में से कौन खेलेगा, जो भी खेलेगा उसको भी लेने की कोशिश आप लोग बिल्कुल कर सकते हो ग्रैंड लीग में, तो मस्ट ट्राई करना, ठीक है। मोस्टली क्रिस वोक्स से खेलने के चांसेस बनेंगे इस मैच में। तीन प्लेयर्स आपको अभी भी लेने, बैटिंग सेक्शन में आपको एक प्लेयर लेना है, ठीक है। तो कोई और एक, कोई एक प्लेयर लेने की बात करें तो डेविड मलान, देखो वन डाउन आएंगे, ज़्यादा सेफ चॉइस रहेगी, बट लियाम लिविंगस्टन ने मतलब क्रेडिट भी कम है, पॉइंट्स भी ज़्यादा दिए और अच्छी बैटिंग करी है और दो और बॉलिंग भी कर रहे हैं, ठीक है। और डेविड मलान का फॉर्म उतना अच्छा है नहीं। कंसर्न है कि थर्ड बैट्समैन किसे लेना जाए, बिकॉज ये बहुत ज़्यादा मैटर करने वाला है इस मैच में भी, आप लोग थर्ड बैट्समैन किससे लेके जाते हो, ठीक है। मैं थोड़ा सा भी हटके सोच रहा हूँ और मॉर्गन के साथ जा रहा हूँ। मलान का फॉर्म वैसे भी अच्छा नहीं चल रहा है, नंबर चार पे मॉर्गन आएंगे और इन्होंने रन बना दिए, तो फिर वन साइड हम वन साइड हम लोग विन कर सकते हैं, बिकॉज मॉर्गन को लाने वाले बहुत कम रहेंगे। बाकी आपकी चॉइस से सेफ जाना है तो लियाम लिविंगस्टन या फिर कुशल मेंडिस या फिर डेविड मलान, इन तीनों में से किसी एक को ट्राई कर सकते हो। मैं अभी के लिए मॉर्गन के साथ जाऊंगा, ठीक है। उसके बाद विकेट कीपर सेक्शन में हम लोग कुशल परेरा को ले लेते हैं। इलेवन प्लेयर अभी भी आपके पास बचा हुआ है, जो चाहे ले सकते हो। तो यहाँ पे दसुन शनका ले लो, या फिर बॉलिंग सेक्शन में इसुरु उदाना या फिर दुष्मंता चमीरा ले लो, या फिर बैटिंग सेक्शन में लेना ही चाहते हो अविष्का फर्नांडो, ओशडा फर्नांडो अगर खेलता है, इनको भी आप लोग ट्राई कर सकते हो। दोस्तों अभी के लिए मैं क्या करने वाला हूँ, अभी के लिए मेरी इस टीम में मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे ले रहा हूँ इसुरु उदाना को, जो थोड़ी बहुत बैटिंग भी दे सकते हैं, ठीक है।
और दोस्तों कुछ इस तरीके से बनेगी मेरी स्मॉल लीग की टीम, ठीक है। अब यहाँ पे बात आती है कैप्टन वाइस कैप्टनसी की, तो ऑब्वियसली जॉनी बेयरस्टो के साथ मैक्सिमम पब्लिक जाएगी, उसके साथ पब्लिक जाएगी सैम करन के साथ भी, बिकॉज विकेट्स भी निकाले हैं और रन भी बनाए हैं, ठीक है। उस हिसाब से आप लोग बिल्कुल ट्राई कर सकते हो। अभी के लिए मेरी कैप्टनसी जाएगी ऑब्वियसली जॉनी बेयरस्टो को, इनको देनी भी चाहिए, पिछले मैच में फ्लॉप रहे थे, इस मैच में आपको रन बनाते हुए दिख सकते हैं, तो जॉनी बेयरस्टो को ट्राई करने की कोशिश जरूर करोगे। बात आती है वाइस कैप्टनसी, यहीं पे दिक्कत है कि वीसी किसे किया जाए, ठीक है। एक ऑप्शन यहाँ से अगर आप लोग देखोगे तो वनिंदु हसरंगा का बहुत अच्छा ऑप्शन बन सकते हैं वाइस कैप्टनसी के लिए, मैंने पिछले मैच के वीडियो में आपको बताया था। सैम करन सेफ चॉइस है, बिल्कुल लेके चल सकते हो, या फिर आपको यहाँ पे क्रिस जॉर्डन है, इनको भी आप लोग वीसी कर सकते हो। Adil Rashid is very good choice, दो मैच में ये भी चार विकेट निकाल चुके हैं, आप इनको भी ट्राई कर सकते हो, ठीक है। अभी के लिए मेरी कैप्टनसी जॉनी बेयरस्टो है, वाइस कैप्टनसी मेरी वस्तु वनिंदु हसरंगा। बाकी ग्रैंड लीग्स में आपको बहुत कुछ ज़्यादा नहीं करना है, एक दो एक एक दो दो प्लेयर्स रोटेट करने हैं और आपको कैप्टन वाइस कैप्टन रोटेट करने हैं। ज़्यादा से ज़्यादा Teams लगाने की कोशिश करोगे तो कोई ना कोई टीम आपका बहुत अच्छा कर जाएगी, तो जरूर ट्राई करना, ठीक है दोस्तों। यही कुछ हमारी माई इलेवन सर्कल की भी टीम रहेगी, कुछ ज़्यादा चेंज करना नहीं है। तो करोगे क्या, फाइनल टीम के लिए, Final Updates के लिए Telegram Channel से सिंपली ज्वाइन हो जाना, ठीक है। Final Updates आपको वहीं पे मिलेंगे। Telegram Channel की लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर इसी वीडियो के फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगी, जहाँ से आप लोग हमारे Telegram Channel से ज्वाइन हो सकते हो। दोस्तों यार वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करोगे, यूट्यूब चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रखो, because West Indies versus South Africa के टी ट्वेंटी मैच का वीडियो भी चैनल पे आने वाला है, तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करके रखना। Thank you so much guys.